तो आज का वीडियो आप लोग कंप्लीट वाज कर लेते हो ना आगे आपको रिष्टेतारों के आगे दोस्तों के याज़गे हाथ नहीं फ्यलाना होगा क्योंकि आज के वीडियो में आपको इक फ़ल्फी यहां पर अपलोड करना पड़ेगा यहां पर आप लोगो को दिख रहा होगा इंस्टेंट वरिपिकेशन आप लोगो को दिखने को मिलता है यहां पर आप लोगों को डिटेल वाइड बताने वारा हूं और इसके वाओड में चल के चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूं क्या चीजों की रिक्वाइड है क्या चीजों की रिकॉइड नहीं है यहां पर देख सकते हैं जो एपलिकेशन है वो और भी आई फे उत्राइच किया गया कंपनी है यानि नभी एपसी से रिजिशिट कंपनी है और यहां आप भाईया आपको अराम पे पांच जार पे लेके पुचाफ़ जार तक का लोन मिल जाता है यहां पर चोगदा परफ प्रोफिंग आप लोगोगों जागरा है बिना फीडिलपी लोन चाहिए तो इतना आपको प्रोफिंग भाहिया देना ही पड़ेगा एं तो यहां पर देख वक्ते हैं एक्जांपल ओस एम आई पी इंट्रेफ्रेट फॉर इंट्रेफ्ट क्रेडिट प्रोड़क्ट ऑपर यहां पर बताया जा रहा है अप्लिकेशन में आपको 30,000 का लोन मिलता है तो यहां पर 12 महीने तक का रिपेमेंट करने का उप्सण देखने को मिल जाता है इंट्रेफ्रेट आपका 18% का हो जाता है प्रोफिंग फिया आपका साड़े साथ 4 रुपीस का हो जाता है 2.5% का हि पर एपी यार परफेंटेज की बात की जाए तो 52.91% का एपी यार परफेंटेज है जो आपके बेंग काउंट के इंदर मनी जाएंगे वह जाएंगे 29,250 रुपए बाकी फारेज 44 रुपीस आपका यहां पर चार्ज कार्ट लिया जाता है तो आपको रिपेमेंट करना यह अगर आप लोग बिजनेस मेंन हैं तो आप लोगों का मेक्सिममं 15,000 तक का यहां पर इंकम होना चाहिए डोकुमेंट रिक्वाइमेंट की जाए तो 100% डिजिस्टल एप्लिकेफन है यहां पर प्रिंस्वली डोकुमेंट की रिक्वाइमेंट है यहां पर बताया जा र बताना है मुबाइल निंबर फिर अपलोड की वाइफी डोकुमेंट है और चेक यहां पर यहां पर आपको अपना के वाइफी कंप्लीट कर लेना है करने के बाद आप अपने इनबिलिटी को चेक कर फकते हैं एक्पेट था ओफर और इंड इंस्टेंट एप्रूबल लोन आप यह इसके agreement को बस आपको expect करना होगा, आप कर लेते हो, उसके बाद जो friend loan आपका approval हो जाता है, post approval जो आपका देखने को मिल जाता है, और directly credit आपके bank account के अंदर हो जाता है, तो यह फ़ाप application जो application है, वो यहाँ पे 5 million के ज्यादा download हो चुका है, application relaunching की बात की जाए, जो यह पर बाइस, application relaunch हुआ था, permission की अगर बात की जाए, तो यह आप से camera का permission लेगा है, यह आपको location का permission लेगा, SMS का लेगा, और अधर का यहाँ पर यहाँ पर लोगों से permission लेगा, यह पर यह पर यहाँ पर यहाँ पर देना पड़ेगा, एंड application का जो नाम हो जाता है, वो तो काफी पाने फिर डाउनलोड कर फकते हो, तो गाइस मुझे उमीद है, आज के वीडियो में मैंने आपको जो भी information दिया, वो आपको पफंद आया होगा, अगर पफंद आया तो वीडियो को like, subscribe जरूर से कीजिएगा, तो चलिए फ्रेंड मिलता है किसी अगले वीडियो मैं तब तक ले जाए, इन फुरचित रही है, वन दे मातरम